Refraction and dispersion of light. आज की क्लास में हम लोग इसी चैप्टर को स्टार्ट करने वाले हैं। इस चैप्टर में हमें बहुत सारे टॉपिक्स कवर करने हैं, इसीलिए इस चैप्टर को हम लोग पार्ट्स में करेंगे। ये पहला पार्ट है और इसके अगले पार्ट्स का वीडियो भी अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। जैसा कि आपको पता है कि बोर्ड्स के एग्जाम में चैप्टर के बीच से कहीं से भी क्वेश्चन बनाकर पूछ लिया जाता है और उनको सॉल्व कर पाने के लिए चैप्टर को समझना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। चैप्टर को सबसे आसानी से समझने के लिए आप DAV GURU के PLAYLIST में जा सकते हैं, जहां पर अलग-अलग कैटेगरीज में आपको हर क्लासेस का वीडियो मिल जाएगा। यहां से आप अपने क्लास के वीडियोस को कभी भी बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिएगा ताकि आपके क्लास के नए वीडियोस का नोटिफिकेशन भी आपको सही समय पर मिलता रहे। इस चैप्टर में सबसे पहले हमें चैप्टर का इंट्रोडक्शन देखना है, उसके बाद हमें Refraction of Light के बारे में पढ़ना शुरू करना है। Refraction of Light में कई सारे सब टॉपिक्स है जिसे हमें कवर करना है, जैसे कि cause of refraction of light, refractive index, refractive index and optical density, rules of refraction, refraction of light by a glass slab, some definitions, dispersion of white light by glass prism और सबसे अंतिम में है rainbow a natural effect of disperse. इस चैप्टर में हमें लेंसेज के बारे में भी पढ़ना है, बहुत सारे सब टॉपिक्स इसमें भी है। सबसे पहला है definitions of some lens related terms, उसके बाद है three special rays for lenses, उसके बाद कॉन्वेक्स लेंस के बारे में पढ़ना है, कॉन्केव लेंस के बारे में पढ़ना है और एप्लीकेशन ऑफ लेंसेज के बारे में भी समझना है कि लेंस का यूज़ कहाँ कहाँ पे होता है। क्लास सेवन में हमने लाइट के कुछ बेसिक प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ा था। हमने पढ़ा था कि लाइट जब भी किसी ट्रांसपेरेंट मीडियम से होकर गुजरती है तब वो स्ट्रेट लाइन पाथ को फॉलो करती है। हालांकि लाइट का रिफ्लेक्शन भी हो सकता है जब वो किसी शाइनिंग सरफेस पर पड़ती है, और इस प्रक्रिया को, इस फेनोमेनन को Reflection of Light कहते हैं, जो कि हमेशा लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन को फॉलो करता है। अक्सर ऐसा होता है कि लाइट रे एक ट्रांसपेरेंट मीडियम से ट्रेवल करते हुए दूसरे ट्रांसपेरेंट मीडियम में इंटर कर जाती है। एग्जाम्पल के लिए लाइट रे जो कि इनिशियली एयर से होकर ट्रेवल कर रही होती है, जब वो ग्लास के टुकड़े पर या वाटर के सरफेस पर पड़ती है तब उसे ग्लास और वाटर से होकर ट्रेवल करना पड़ता है। इस चैप्टर में हमें ऐसे ही फेनोमेनन के बारे में डिटेल में स्टडी करना है। हम लोग अच्छे से समझेंगे कि जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो क्या होता है। अब हमें Refraction of Light के बारे में डिटेल में समझना है। रिफ्लेक्शन और Refraction दोनों एक दूसरे से बिल्कुल अलग हैं। हम आपको रिफ्लेक्शन भी करवा के दिखा देते हैं और Refraction भी करवा के दिखाते हैं। मान लीजिए ये सरफेस है, इस पर हम लोग दो लाइट रे को डालते हैं, एक लाइट रे ये हो गया, एक दूसरा लाइट रे ये हो गया। रिफ्लेक्शन होने का मतलब हुआ कि लाइट रे जो आया ना, जितने एंगल से आया उतने ही एंगल से वापस लौट जाएगा। इंसिडेंट रे, इंसिडेंट एंगल और रिफ्लेक्टेड एंगल जो होता है सेम होता है, आपने पढ़ा होगा रूल्स ऑफ रिफ्लेक्शन में। लेकिन Refraction कैसे होता है? ये जो लाइट रे यहाँ पे आया ना, ये इस मीडियम को क्रॉस कर जाएगा, दूसरे मीडियम में पहुंच जाएगा, लेकिन ये सीधा आगे नहीं जाएगा, इसका जो रास्ता है ना थोड़ा सा बेंड कर जाएगा, थोड़ा सा मुड़ जाता है ये। इसी फेनोमेनन को हम लोग Refraction ऑफ लाइट कहते हैं। आगे डिटेल में भी इस चीज़ को हम लोग समझेंगे। यहाँ पर बताया गया है कि जब एक लाइट का रे स्ट्रेट लाइन पाथ को फॉलो करते हुए एक ट्रांसपेरेंट मीडियम से दूसरे ट्रांसपेरेंट मीडियम में एंटर करता है, तब हमें उसके डायरेक्शन में एक चेंज दिखाई देता है, उसका पाथ थोड़ा सा मुड़ जाता है। इसी प्रक्रिया को हम लोग Refraction ऑफ लाइट कहते हैं। इस साइड में एयर है और इस साइड में वाटर है, दोनों तरफ अलग-अलग मीडियम है। लाइट का प्रॉपर्टी हमें पता है कि लाइट हमेशा स्ट्रेट लाइन पाथ को फॉलो करती है, लेकिन यहाँ पर लाइट स्ट्रेट लाइन पाथ को फॉलो नहीं करेगी। लाइट को तो सीधे ऐसे चले जाना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं हो रहा है। लाइट जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में एंटर करी तो लाइट थोड़ा सा बेंड हो गई, अपने दिशा से थोड़ा सा भटक गई। इसी प्रक्रिया को, इसी फेनोमेनन को हम लोग Refraction ऑफ लाइट कहते हैं। Refraction ऑफ लाइट होने का कारण क्या है? लाइट हमें मुड़ती हुई क्यों दिखाई देती है? इसका सबसे बड़ा कारण है change in the speed of light. जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में पहुंचती है ना, तो उसका स्पीड बदल जाता है, इसी कारण से लाइट थोड़ा सा मुड़ जाता है। इसीलिए Refraction को ब्रीफ करके हम लोग बोल सकते हैं कि Refraction एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें कि एक तिरछी प्रकाश की किरण, तिरछी क्यों अभी हम लोग समझेंगे इसको, जिसमें एक तिरछी प्रकाश की किरण जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो उसका डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन, उसके आगे बढ़ने की जो दिशा होती है वो बदल जाती है। हम लोग अपने डेली लाइफ में कई जगह Refraction देखते हैं और Refraction का एक रियल लाइफ एग्जाम्पल हमें एक्टिविटी नंबर वन में बताया गया है। Refraction होता हुआ देखने के लिए एक्टिविटी नंबर वन में जैसे जैसे बताया गया है आप वैसे वैसे कर सकते हैं। आपको एक शीशे का ग्लास ले लेना है या आप शीशे वाला बीकर भी ले सकते हैं, उसमें पानी भर लेना है। एक कॉइन को आपको टेबल पर रख लेना है और एक कॉइन को उस शीशे के ग्लास में डाल देना है। इतना करने के बाद आपको यहाँ से कॉइन को देखना है। जब आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि कॉइन थोड़ा सा ऊपर है। एक्चुअल में तो कॉइन इस लेवल पर है, लेकिन आपको इसका बेस और इसका कॉइन जो है थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ दिखेगा। ये जो चीज़ हो रहा है ना, इसी चीज़ को हम लोग Refraction कहते हैं। ऐसा Refraction के कारण ही हो रहा है। इसका रे डायग्राम भी बनाकर हम लोग अच्छे से समझेंगे कि ये थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ हमें क्यों दिखता है। एक और एक्टिविटी आप कर सकते हैं जिसमें कि आपको एक शीशे का ग्लास चाहिए, उसमें पानी भर लेना है और उसमें एक पेंसिल या पेन कुछ भी डाल देना है। जब आप ऐसा करेंगे तो आपको यहाँ पर लगेगा कि पेंसिल या पेन जो भी आप डाले हैं ना वो बेंड हो चुका है, मुड़ चुका है। इसका भी रीज़न Refraction ही है। Refraction के कारण ही पेंसिल हमें टूटा हुआ जैसा या बेंड हुआ जैसा दिखाई देता है। हमने अभी पढ़ा कि लाइट का Refraction केवल तब हो सकता है जब लाइट रे तिरछी हो। अगर लाइट रे नॉर्मली किसी सरफेस पर पड़ रही है, परपेंडिकुलर डायरेक्शन में पड़ रही है, तब वो सीधी दिशा को फॉलो करते हुए आगे बढ़ जाती है, उसमें कोई बेंडिंग नहीं होता है। ये जो सरफेस है दोनों मीडियम को दो भागों में बांटता है। इधर दूसरा मीडियम है, एयर है इधर, और इधर दूसरा मीडियम है, वाटर है इधर। यहाँ पर लाइट का Refraction केवल इसीलिए हो पा रहा है क्योंकि लाइट इस सरफेस पर तिरछी पड़ रही है। अगर परपेंडिकुलर डायरेक्शन में पड़ती ना, अगर 90 डिग्री एंगल के साथ लाइट इस पर पड़ती तो लाइट में कोई भी बेंडिंग नहीं होता, लाइट सीधी आगे चले जाती, बस इसका स्पीड कम हो जाता। यहाँ पर ज़्यादा स्पीड होता, यहाँ पर लाइट का स्पीड थोड़ा सा घट जाता। अब आप सोच रहे होंगे कि एयर में लाइट का स्पीड ज़्यादा कैसे होगा और वाटर में लाइट का स्पीड कम कैसे होगा। तो सिंपल सी बात है, आप खुद के बारे में सोच के देखिए, एयर में दौड़ना आसान होता है कि वाटर में दौड़ना आसान होता है? ऑब्वियस सी बात है, एयर में दौड़ना आसान होता है। इसी तरह से लाइट भी एयर में आसानी से ट्रेवल कर सकती है, इसको कम रेजिस्टेंस मिलता है और वाटर में इसको थोड़ा ज़्यादा रेजिस्टेंस मिलता है, इसीलिए इसका स्पीड वाटर में घट जाता है। यहाँ पर वही सब चीज़ बताया गया है कि लाइट जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो स्पीड ऑफ लाइट में चेंज आ जाता है और Refraction लाइट के स्पीड के बदलने के कारण ही होता है। हम लोग प्रैक्टिकली भी देख सकते हैं कि लाइट का बेंडिंग केवल तब होता है जब प्रकाश की किरण तिरछी पड़े। अगर प्रकाश की किरण नॉर्मली पड़ रही है, 90 डिग्री एंगल के साथ पड़ रही है, तो उसमें कोई बेंडिंग हमें देखने को नहीं मिलता है, लाइट का रे सीधा चले जाता है। Refraction होता हुआ देखने के लिए एक और एक्टिविटी यहाँ पर दिया गया है, बहुत सिंपल एक्टिविटी है। इसके लिए आपको एक शीशे का ग्लास लेना है और किसी आदमी के आधे फेस को आपको इस शीशे के ग्लास के थ्रू देखना है। आप इसमें देखेंगे कि उसका आधा फेस जो दिख रहा है ना, वो थोड़ा सा शिफ्टेड है। ऐसा इसीलिए हमें देखने को मिल रहा है क्योंकि यहाँ पर भी लाइट का Refraction हो रहा है। लाइट उस पार से आ तो रही है लेकिन अपना रास्ता थोड़ा सा बदल कर आ रही है, इसी वजह से हमें फेस कुछ इस तरीके का दिखता है। इन सभी एक्टिविटीज से Refraction ऑफ लाइट को समझना आसान हो जाता है। हम लोग बोल सकते हैं कि Refraction ऑफ लाइट एक ऐसा फेनोमेनन है जिसमें कि लाइट रे का बेंडिंग हो जाता है, लाइट रे मुड़ जाती है जब लाइट रे ऑब्लिकली मतलब तिरछी लाइट रे किसी एक ट्रांसपेरेंट मीडियम से दूसरे ट्रांसपेरेंट मीडियम में जाती है और इसी फेनोमेनन को Refraction ऑफ लाइट कहते हैं। लाइट का Refraction एक ऐसा फेनोमेनन है जो होते हुए हम लोग अपने डेली लाइफ में कई जगह देख सकते हैं। Cause of refraction of light एक सब टॉपिक यहाँ पर है जिसमें हमें समझना है कि लाइट का Refraction किस वजह से होता है। इसके बारे में हमें बताया भी गया था अभी जस्ट कि लाइट का Refraction इसीलिए होता है क्योंकि जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में पहुंचती है तो उसका स्पीड बदल जाता है, इसी वजह से लाइट का Refraction होता है। वही चीज़ यहाँ पर बताया भी गया है कि लाइट का स्पीड हर मीडियम में अलग-अलग होता है। वाटर में लाइट का स्पीड अलग होता है, एयर में अलग होता है, वैक्यूम में अलग होता है और ग्लास में भी अलग होता है। वैक्यूम में लाइट का स्पीड सबसे ज़्यादा होता है, it is three into ten to the power eight metre per second. अगर इसको हम लोग किलोमीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करें तो ये होगा तीन लाख किलोमीटर पर सेकेंड, मतलब एक सेकेंड में लाइट तीन लाख किलोमीटर दूर चली जाती है। हालांकि लाइट जब दूसरे ट्रांसपेरेंट मीडियम में एंटर करती है तब उसका स्पीड घट जाता है। लाइट के स्पीड का बदलना ही इसके बेंड होने का कारण है। जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में लाइट जाती है तो लाइट का स्पीड बदलता है, उसी कारण से लाइट का रे बेंड हो जाता है। इसीलिए लाइट के बेंड होने का पहला रीज़न हम लोग बोल सकते हैं change in the speed of light. ये हो गया पहला रीज़न। दूसरा एक और रीज़न है जिसके कारण से लाइट का Refraction होता है, वो है ऑप्टिकल डेंसिटी।
अब ये ऑप्टिकल डेंसिटी क्या होता है इसको अच्छे से समझिएगा। ऑप्टिकल डेंसिटी को समझने के लिए हमें इन दोनों वर्ड्स को समझना पड़ेगा। ये दोनों वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका इस्तेमाल अभी से बार बार इस चैप्टर में होने वाला है। पहला है रेरर, जिसको हिंदी में विरल कहते हैं, और दूसरा है डेंसर, जिसको हिंदी में सघन कहते हैं। ऐसे जितने भी मीडियम है जिनके पार्टिकल्स एक दूसरे से बहुत दूर दूर होते हैं, उन मीडियम को हम लोग रेरर मीडियम कहते हैं। और ऐसे जितने भी मीडियम होते हैं जिनके पार्टिकल्स एक दूसरे से सटे होते हैं, बहुत पास पास होते हैं, उन मीडियम को हम लोग डेंसर मीडियम कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर हम लोग एयर और वाटर को कंपेयर करें तो एयर को रेरर मीडियम कहा जाएगा क्योंकि इसके पार्टिकल्स एक दूसरे से बहुत दूर दूर होते हैं, और वाटर को डेंसर मीडियम कहा जाएगा क्योंकि इसके पार्टिकल्स एक दूसरे से बहुत नज़दीक होते हैं। किसी मीडियम में लाइट का स्पीड कितना होगा वो हमें उस मीडियम के ऑप्टिकल डेंसिटी से पता चलता है। अगर ज़्यादा डेंस होगा मीडियम तो लाइट का स्पीड कम होगा, ऑब्वियस सी बात है। और अगर मीडियम रेरर होगा तो लाइट का स्पीड उसमें ज़्यादा होगा। इसीलिए हम लोग बोल सकते हैं कि अगर किसी मीडियम में लाइट का स्पीड ज़्यादा है तो उसका ऑप्टिकल डेंसिटी कम होगा, एंड वाइस वर्सा, मतलब इसका उल्टा भी होगा। अगर किसी मीडियम में लाइट का स्पीड कम है तो उसका ऑप्टिकल डेंसिटी ज़्यादा होगा। यहाँ पर इन दोनों मीडियम में देखिए, इसका ऑप्टिकल डेंसिटी ज़्यादा है, इसके पार्टिकल्स एक दूसरे से बहुत नज़दीक हैं, इसीलिए इसमें लाइट का स्पीड कम होगा। लेकिन इसका ऑप्टिकल डेंसिटी कम होगा क्योंकि इसके पार्टिकल्स एक दूसरे से बहुत दूर दूर हैं और यहाँ पर लाइट का स्पीड भी बहुत ज़्यादा होगा। अगर हम लोग वैक्यूम की बात करें, वैक्यूम ऐसा जगह होता है जहाँ पर एयर भी नहीं होता है, हवा भी नहीं होती है। वैक्यूम का ऑप्टिकल डेंसिटी सबसे कम होता है, इसी वजह से वैक्यूम में लाइट का स्पीड मैक्सिमम होता है। वैक्यूम में ही लाइट सबसे तेज गति से ट्रेवल कर सकती है। अगर हमें दो मीडियम दे दिया गया तो जिस मीडियम में लाइट का स्पीड ज़्यादा होगा उस मीडियम को ऑप्टिकली रेरर मीडियम कहा जाएगा, और जिस मीडियम में लाइट का स्पीड कम होगा उसको ऑप्टिकली डेंसर मीडियम कहा जाएगा। एग्जाम्पल के लिए एयर और वाटर में एयर को ऑप्टिकली रेरर कहा जाएगा क्योंकि एयर में लाइट का स्पीड ज़्यादा होता है वाटर के मुकाबले, और वाटर को ऑप्टिकली डेंसर मीडियम कहा जाएगा क्योंकि वाटर में लाइट का स्पीड कम होता है एयर के मुकाबले। इस बात को कंक्लूड करके हम लोग बोल सकते हैं कि एक हायर ऑप्टिकल डेंसिटी वाले मीडियम में लाइट का स्पीड कम होगा और एक लोअर ऑप्टिकल डेंसिटी वाले मीडियम में लाइट का स्पीड ज़्यादा होगा। इस वाले टेबल में हमें अलग-अलग मीडियम में लाइट का स्पीड क्या होता है उसके बारे में बताया गया है। लाइट का स्पीड यहाँ पर लाख किलोमीटर पर सेकंड में दिया गया है। इस वाले टेबल में हमें अलग-अलग मीडियम में लाइट का स्पीड दिया गया है और जो भी स्पीड यहाँ पर है वो लाख किलोमीटर पर सेकंड में है। जैसे कि यहाँ पर थ्री है, इसका मतलब ये हुआ कि वैक्यूम में लाइट का स्पीड तीन लाख किलोमीटर पर सेकेंड होता है। एयर में लाइट का स्पीड लगभग तीन लाख किलोमीटर पर सेकेंड होता है क्योंकि एयर वैक्यूम से थोड़ा सा डेंसर होता है, इसमें लाइट का स्पीड थोड़ा सा कम हो जाएगा। वाटर में लाइट का स्पीड होता है 2.25 लाख किलोमीटर पर सेकेंड, ऑर्डिनरी ग्लास में 2 लाख किलोमीटर पर सेकेंड और डायमंड में 1.25 लाख किलोमीटर पर सेकेंड। ऐसा इसीलिए क्योंकि डायमंड सबसे ज़्यादा डेंस होता है, सबसे ज़्यादा घना होता है।
अब हमें समझना है कि ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है। इसका डेफिनेशन कहता है the ratio of the speeds of light in a given pair of media gives us a measure of the extent of refraction or bending of a ray of light as it goes from one of these media to the other. यहाँ पर कहना ये चाह रहा है कि अगर हम लोग दो अलग-अलग मीडियम में लाइट के स्पीड का रेशियो निकाल देते हैं, मान लीजिए यहाँ पर x के स्पीड से ट्रेवल कर पा रहा है, यहाँ पर y के स्पीड से ट्रेवल कर पा रहा है, अगर हम लोग इसका रेशियो निकाल देते हैं, x बाई वाई कर देते हैं, तो इस रेशियो से हमें पता चलता है कि लाइट कितना बेंड होगा जब वो इस मीडियम से इस मीडियम में जाएगा। इस बात को एक और तरह से समझिए, मान लीजिए इधर कोई और मीडियम है और इधर कोई और मीडियम है, दोनों में लाइट का स्पीड अलग-अलग है। अगर हम लोग इन दोनों मीडियम के लाइट के स्पीड का रेशियो निकाल लें, इतना बटे इतना कर दें, तो उस रेशियो से हमें पता चलेगा कि अगर लाइट इस मीडियम से उस मीडियम में जाती है तो कितना बेंड करेगी, इसमें कितना बेंडिंग होगा हमें उसी रेशियो से पता चल जाएगा। इस रेशियो का एक नाम है जो कि आपको हमेशा याद रखना है। इस रेशियो को हम लोग रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कहते हैं। एक do you know यहाँ पर दिया गया है, इसमें बताया जा रहा है कि लाइट का Refraction हमेशा नहीं होता है। जरूरी नहीं है कि एक मीडियम से दूसरे मीडियम में लाइट जाएगा तो उसका Refraction होगा ही होगा। अगर दो मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एक दूसरे के रिस्पेक्ट में इक्वल है तो उस केस में दोनों मीडियम का बाउंड्री हमें दिखाई नहीं देगा। एग्जाम्पल के लिए वैक्यूम और एयर के बीच का बाउंड्री हमें दिखाई नहीं देता है क्योंकि दोनों का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लगभग बराबर होता है, लेकिन एयर और वाटर के बीच का बाउंड्री हमें दिखाई देता है क्योंकि दोनों का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एक दूसरे के रिस्पेक्ट में इक्वल नहीं होता है। अब हमें समझना है कि रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को मैथमेटिकली कैसे एक्सप्रेस किया जा सकता है। इसके लिए मान लेते हैं हमारे पास दो मीडियम है, एक है एयर और दूसरा है वाटर। मान लेते हैं एयर में लाइट का स्पीड v1 है और वाटर में लाइट का स्पीड v2 है। अगर हमें मीडियम 2 का रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मीडियम 1 के रिस्पेक्ट में निकालना है तो इसके लिए हम लोग मीडियम 1 का वेलोसिटी डिवाइडेड बाय मीडियम 2 का वेलोसिटी करेंगे। जिसके रिस्पेक्ट में निकालना होता है ना उसको ऊपर रखा जाता है और जिसका रिफ-, जिसका रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना होता है उसको नीचे रखा जाता है। So it will be equal to V one by V two. अगर हमें इसका उल्टा दे दिया होता, कहता कि रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकाल कर बताइए मीडियम 1 का विथ रिस्पेक्ट टू मीडियम 2, तो उसके लिए हम लोग v2 बाई we one करते। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को हम लोग म्यू से डिनोट करते, कुछ ऐसा सिंबल होता है। और जब भी रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की बात की जाए तो म्यू के ऊपर कुछ नंबर्स लगा दिए जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर 2 और 1 लगाया गया है। इसका मतलब क्या होता है ध्यान से समझिए। अगर हमें रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मीडियम 2 का निकालना हो विथ रिस्पेक्ट टू 1 तो हम लोग ऐसे लिखेंगे म्यू 2 ऊपर, जिसका निकालना हो उसको ऊपर, मीडियम 2 का निकालना है तो 2 ऊपर लिख दिए, विथ रिस्पेक्ट टू 1 तो 1 नीचे लिखेंगे और इक्वल टू लिखेंगे we one by we two.
V two, जैसे कि यहाँ पर लिखा गया है। अगर हमें उल्टा देता relative refractive index of medium one with respect to medium two, तो इसका सिंबल कैसे होता, यहाँ पर म्यू लिखते, ऊपर में वन लिखते, नीचे टू लिखते और इक्वल टू करके यहाँ पर v2 by we one करते। अब देखिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स या जिसको एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी कहा जाता है, इसको हम लोग कैसे फाइंड करते हैं। ये रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स नहीं है, ये बिल्कुल अलग चीज है। एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को म्यू एम से डिनोट किया जाता है और म्यू एम इक्वल टू होता है speed of light in vacuum divided by speed of light in the given medium. मान लीजिए आपको एक मीडियम दे दिया गया ग्लास और इस मीडियम में लाइट का स्पीड वी एम है। अब आपको बोला गया कि आप ग्लास का एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकाल कर बताइए। तो ग्लास का एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालने के लिए आपको speed of light in vacuum को डिवाइड करना पड़ेगा speed of light in this medium यानी कि ग्लास। तो यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, C divided by V M। इतना करने के बाद हमें एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इस वाले मीडियम का, चाहे यहाँ पर ग्लास हो या कोई दूसरा मीडियम हो, उस मीडियम का एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमें पता चल जाएगा। तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जब भी पूछा जाता है तो दो मीडियम का एक दूसरे के रिस्पेक्ट में पूछा जाता है। आपसे पहले मीडियम का दूसरे के रिस्पेक्ट में पूछ लिया जाएगा या दूसरे मीडियम का पहले के रिस्पेक्ट में पूछ लिया जाएगा, उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको रेशियो निकालना है। और अगर आपको डायरेक्टली रिफ्रैक्टिव इंडेक्स या एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बारे में पूछ लिया जाए तो जिस भी मटेरियल में लाइट का स्पीड आपको दिया गया है उसी से वैक्यूम में लाइट के स्पीड को डिवाइड कर देना है। वैक्यूम में लाइट का स्पीड क्या होता है, three into ten to the power eight metre per second, आपको याद रख लेना है। उसको यहाँ पर डालना है और इसमें इस वाले मीडियम में जो भी लाइट का स्पीड होगा उससे डिवाइड कर देना है। Refractive index and optical density, अभी हमने दोनों चीज को पढ़ लिया, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को भी और ऑप्टिकल डेंसिटी को भी। क्या इन दोनों में कोई रिलेशन है, और अगर इन दोनों में रिलेशन है तो ये दोनों एक दूसरे से कैसे रिलेटेड है, उसी के बारे में यहाँ पर बताया गया है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बारे में पढ़कर हमें पता चला कि किसी मीडियम के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से ही हमें पता चलता है कि उस मीडियम का ऑप्टिकल डेंसिटी क्या है। किसी मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जितना ज़्यादा होता है उसका ऑप्टिकल डेंसिटी भी उतना ही ज़्यादा होता है, और अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम है तो उसका ऑप्टिकल डेंसिटी भी कम होगा। अगला सब टॉपिक है रूल्स ऑफ Refraction. जैसे हमने क्लास सेवन में रूल्स ऑफ रिफ्लेक्शन पढ़ा था, बिल्कुल उसी तरह से दो रूल्स ऑफ Refraction भी होता है, उसी के बारे में यहाँ पर हमें अच्छे से समझना है। Refraction का पहला नियम ध्यान से समझिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में पूछा जाता है एग्जाम में। Refraction का पहला नियम कहता है a ray of light bends towards the normal When it goes obliquely from an optically rarer medium to an optically denser medium. जब एक प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम की तरफ जाती है तो वो नॉर्मल की तरफ झुक जाती है। अगर इधर और इधर सेम मीडियम होता तो लाइट का रे जो है सीधे चले जाता, इसको कहीं मुड़ना नहीं पड़ता। लेकिन यहाँ पर हम लोग देख पा रहे हैं कि लाइट का रे जो है थोड़ा सा नॉर्मल की तरफ मुड़ चुका है। इस नियम को रियल लाइफ एग्जाम्पल के साथ भी समझ लेते हैं। एयर और वाटर दोनों में एयर जो है उसको रेरर मीडियम कहा जाएगा, एयर हो गया रेरर मीडियम, और वाटर जो है उसको डेंसर मीडियम कहा जाएगा। जब एक ऑब्लिक लाइट का रे, तिरछा लाइट का रे एयर से वाटर मीडियम में जाएगा तो वो नॉर्मल की तरफ झुक जाएगा। नॉर्मल क्या होता है आपको याद होगा शायद, जिस बिंदु पर लाइट पड़ती है ना, प्रकाश की किरण पड़ती है, वहां पर एक 90 डिग्री एंगल पर जो लाइन बनता है उस लाइन को नॉर्मल कहा जाता है। और एयर से वाटर में जाने के बाद लाइट रे इसी नॉर्मल की तरफ झुक जाएगी। अब Refraction का दूसरा नियम देखिए। दूसरा नियम कुछ नहीं है, पहले नियम का जस्ट अपोजिट है। दूसरा नियम कहता है a ray of light bends away from the normal when it goes obliquely from an optical denser medium to an optical rarer medium. अब देखिए यहाँ पर डेंसर मीडियम आ गया है और इधर रेरर मीडियम आ गया, उल्टा हो गया है। अब इधर वाटर है और इस साइड में एयर है। अगर एक ऑब्लिक लाइट रे वाटर से एयर में जाता है तो उस केस में लाइट रे नॉर्मल से दूर हट जाएगा। इस तरह से आपको दोनों नियम याद रखना है। अगर लाइट रे रेरर मीडियम से डेंसर में जाती है तो लाइट रे सीधे जाने के बजाय नॉर्मल की तरफ झुक जाती है, लाइट थोड़ा सा इधर की तरफ बेंड हो जाता है। और अगर लाइट रे डेंसर से रेरर मीडियम में जाती है तो सीधे जाने के बजाय नॉर्मल से दूर हट जाती है, थोड़ा सा उस तरफ लाइट का रे बेंड हो जाता है। इन्हीं दोनों रूल्स के बेसिस पे हम लोग उन सभी फेनोमेनन को समझ सकते हैं जहां पर हमें लाइट का Refraction होता हुआ दिखता है। अब चलिए इन्हीं दोनों रूल्स का इस्तेमाल करते हुए समझते हैं कि एक्टिविटी नंबर वन से लेकर थ्री तक में जो ऑब्जर्वेशन हमें मिला था उसका रीज़न क्या था। जब हम लोग पानी में किसी पेंसिल को डालते हैं तो उसका टिप यहाँ के बजाय थोड़ा सा ऊपर हमें दिखाई देता है और पेंसिल भी सीधा नहीं दिखता है, पेंसिल भी थोड़ा सा यहाँ से बेंड हुआ दिखता है। इसके पीछे का रीज़न ध्यान से समझिए। यहाँ पर दो मीडियम है, एक तो वाटर है और दूसरा एयर है। वाटर जो है ये डेंसर मीडियम है और जो एयर है ये रेरर मीडियम है। आप Refraction का दूसरा नियम याद कीजिए। हम लोग पढ़े थे कि जब लाइट रे डेंसर मीडियम से रेरर मीडियम में जाती है तो नॉर्मल से दूर हट जाती है। लाइट रे को तो सीधे चले जाना चाहिए था, लेकिन वो नॉर्मल से थोड़ा सा दूर हट जाता है, थोड़ा सा इस डायरेक्शन में बेंड हो जाता है। यहाँ से निकलने वाला लाइट रे इस पॉइंट पर बेंड होके हमारे आंख तक तो पहुंच गया, लेकिन हमारे आंखों को लगेगा कि लाइट रे इस डायरेक्शन से आ रहा है, यहाँ से आ रहा है, इस पॉइंट से। इसीलिए पेंसिल का टिप जो कि हमें यहाँ पर दिखना चाहिए था, यहाँ पर दिखने लगेगा। वही सब चीज़ यहाँ पर लिखा है, आप इसको एक बार रीड कर लीजिएगा। और ये डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए इस वाले डायग्राम को हम एक बार फिर से बनाकर दिखा देंगे। उसी तरह का दो और डायग्राम यहाँ पर दिया गया है, इसको ध्यान से देखिए। पहला जो डायग्राम है वो एक पॉन्ड का दिया गया है।
तालाब हमें कम गहरा दिखता है, Refraction के कारण ही ऐसा होता है। एक्चुअल में होता ये है कि तालाब के बेस से जो आने वाला लाइट रे होता है वो बाहर आने के बाद नॉर्मल से दूर हट जाता है और हमारे आँख को लगता है कि लाइट रे यहाँ से आ रहा है, इस पॉइंट से आ रहा है। तो एक्चुअल में डेप्थ यहाँ तक होना चाहिए था, एक्चुअल गहराई तो यहाँ तक है ना, लेकिन हमें लगता है कि तालाब इतना ही गहरा है। यहाँ पर तालाब का जो एक्चुअल में गहराई होता है उसको रियल डेप्थ कहा जाता है और जो गहराई हमें दिखाई देता है उसको एपेरेंट डेप्थ कहा जाता है। इसमें देखिए कॉइन एक्चुअल में बॉटम में रखा गया है, लेकिन हमें थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ दिखाई देता है। ऐसा इसीलिए क्योंकि यहाँ से जो लाइट रे जाता है वो रेरर मीडियम में जाने के बाद थोड़ा सा नॉर्मल से दूर हट जाता है और हमारे आँख को लगता है कि लाइट रे यहाँ से आ रहा है, इस पॉइंट से। इसी वजह से कॉइन हमें थोड़ा ऊपर दिखता है। जो कॉइन यहाँ पर दिखना चाहिए था वो हमें इस लेवल पर दिखता है। इन सभी डायग्राम्स को स्टडी करने के बाद हमें पता चल गया कि तालाब जितना एक्चुअल में गहरा होता है उतना गहरा हमें क्यों नहीं दिखाई देता है और जो कॉइन हम लोग कप के बॉटम में रखते हैं वो कॉइन हमें थोड़ा ऊपर क्यों दिखाई देता है। ऐसा हमें लाइट के बेंडिंग के कारण दिखाई देता है। जब light ray optically denser medium से ऑप्टिकली रेरर मीडियम में जाती है, मतलब वाटर से एयर में जाती है, तो उसके कारण से वो नॉर्मल से दूर हट जाती है और उसी वजह से हमें कुछ वैसा दिखाई देता है जैसा हमने एक्टिविटी में देखा। अब चलिए जल्दी से डायग्राम बनाना सीख लेते हैं। मान लेते हैं ये कंटेनर है और इसमें पानी भरा हुआ है। इसके नीचे हम लोग एक कॉइन डाल दिए। इस कॉइन को जब हम लोग देखेंगे ना तो थोड़ा सा ऊपर दिखाई देगा। क्यों? इसका रे डायग्राम बनाकर दिखाते हैं। यहाँ से जो लाइट रे निकलेगा वो बाउंड्री तक पहुँचने के बाद नॉर्मल से दूर हट जाएगा। ये नॉर्मल है, इससे दूर हट जाएगा, कुछ इस डायरेक्शन में आगे भागने लगेगा। अब जो लाइट रे यहाँ पर हमारे आंखों पर पड़ेगा, हमें लगेगा कि वो लाइट रे यहाँ से आ रहा है। इस पॉइंट का पता लगाने के लिए इस पॉइंट से एक लाइन खींचेंगे ऊपर की तरफ और इस लाइन को पीछे की तरफ बढ़ा देंगे। तो जहाँ पर दोनों लाइन कट रहा है ना, वहीं पर हमें कॉइन दिखेगा। हमें लगेगा लगेगा कि कॉइन यहाँ पर है, इस वाले पॉइंट पर। बहुत सिंपल डायग्राम है, अगर एग्जाम में पूछा जाता है तो कुछ इसी तरह से आप भी बना सकते हैं। फाइनली हमने यहाँ तक के सभी टॉपिक्स को कवर कर लिया। अगर आपको इसके आगे के टॉपिक्स का वीडियो भी चाहिए तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। आपके क्लास के साइंस का PLAYLIST ओपन करने के लिए लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए, वहाँ पर आपको सभी चैप्टर्स के एक्सप्लेनेशन मिल जाएंगे। और अगली क्लास का वीडियो देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।